तो गाइस कैसे हो? और आपका स्वागत है watcher reports के एक और एपिसोड में। और आज हम Deadpool 3 में मल्टीपल डेडपूल्स, Spider-Man 4 का रिलीज डेट, dc का The Flash हुआ बॉक्स ऑफिस में क्रैश और ऐसे ही कई सारे अपडेट्स पे बात करेंगे। सो बारबी की चार टिकट्स खरीदे, शुरू करते हैं। तो पहले तो भाई ये कंफर्म हो चुका है कि अगले महीने के हॉल एच कॉमिक कॉन में marvel studios का कोई पैनल नहीं होगा। मतलब होंगे कुछ छोटे मोटे अनाउंसमेंट्स, बट हॉल एच में भाई ये होता है ना कि वहीं पे ही मेनली सारे स्टूडियोज अपने सारे भारी भरकम अनाउंसमेंट्स करते हैं। जैसे कि हमारे टोपियों के देवता केविन फागी ने पिछले साल हमारे secret wars और kang dynasty का किया था। सो भाई इस साल ऐसा कुछ एक्सपेक्ट ही मत करना, पैनल ही नहीं होगा। और भाई खाली marvel नहीं, यूनिवर्सल और एचबीओ वाले भी घर में ही बैठेंगे। सो भाई देखा जाए तो dc के पास बहुत ही अच्छा मौका है इतने सालों बाद बदला लेने का। मैं तो बोलता हूं भाई fantastic four का कास्ट भी जेम्स गन ही अनाउंस कर दें। फिर इसके बाद भाई बॉक्स ऑफिस का चक्कर मार लेते हैं। तो पहले बात करें The Flash की, तो जिस टाइम पे मैं ये वीडियो बना रहा हूं हमारे dc के The Flash ने डोमेस्टिकली बस 66 मिलियन डॉलर्स और वर्ल्ड वाइड में ओनली 140 मिलियन डॉलर्स कमाए हैं, जो कि भाई बहुत कम है। इसका बजट ही 220 मिलियन डॉलर्स था और मार्केटिंग तो भाई पूछो ही मत, 150 मिलियन डॉलर्स फूक दिया था डब्ल्यूबी ने। सो भाई इस तरह से चले ना, The Flash Warner Bros की one of the biggest flop साबित हो सकती है, जो कि डेफिनेटली सैड है यार। मतलब मूवी जेन्युइनली अच्छी थी, बट क्या करें। बट हाँ, इसके बाद अक्रॉस द स्पाइडरवर्स के जलवे अभी भी चल रहे हैं। ये वर्ल्ड वाइड में 500 million dollars, Guardians of the Galaxy volume 3 830 million dollars और finally Transformers Rise of the Beast ने 283 मिलियन डॉलर्स कमा लिए हैं। फिर इसके बाद भाई ये तो बच्चे बच्चे को पता है कि Deadpool 3 एक स्पाइसी मल्टीवर्सल स्टोरी होगी। तो अब ये सुनने मिला है कि Deadpool 3 में हमें एक से ज्यादा वुल्वरीन तो देखने मिलेंगे ही, बट उसके साथ भाई हमें डेडपूल के भी मल्टीपल वेरिएंट्स देखने मिलेंगे। मतलब भाई पूल वर्स को हम सीधा विटनेस करने वाले हैं। और बस इमेजिन, एक पीसी भाई इतना येड़ा है तो सोचो तीन चार और आ जाएंगे तो स्क्रीन पे किस लेवल का क्रेजीनेस देखने मिलेगा। बट होपफुली भाई इसकी स्टोरी भी ऐसी ही तगड़ी हो। अब तक तो इसका बस मल्टीवर्सल एस्पेक्ट ही सुनने मिल रहा है। देन इसके बाद भाई Kraven the Hunter का ट्रेलर तो आपने देख लिया होगा। तो रिसेंटली सोनी ने अपने अपकमिंग marvel मूवीज के लिए दो और रिलीज डेट्स अनाउंस किए हैं, लाइक नवंबर 8 2024 और जुलाई 27 2025 को सोनी marvel की दो और मूवीज आने वाली हैं। और अगर गेस किया जाए तो भाई प्रोबेबली ये डेट्स वेनम 3 और Spider-Man 4 के हो सकते हैं। खास करके जुलाई 27 2025 वाला तो मुझे Spider-Man 4 का ही लग रहा है। सो, देखते हैं। फिर इसके बाद इट्स टाइम फॉर डिस्को, नहीं।
Some quick major updates disco काहे करेगा मैं? सो, पहले तो भाई डेयरडेविल बॉर्न अगेन का प्रोडक्शन शट डाउन कर दिया गया है जब तक डब्ल्यूजीए स्ट्राइक खत्म नहीं होता। और इसी के साथ dc के पेंगुइन सीरीज की गाड़ी भी रुक चुकी है। फिर इसके बाद भाई हमारे क्रिस्टोफर मैक्वेरी ने ये कहा है कि Mission Impossible Dead Reckoning Part two series का आखिरी प्रोजेक्ट नहीं होगा, इसके बाद भी फ्रेंचाइज कंटिन्यू होगी और उनके पास अभी से ही कुछ बहुत इंटरेस्टिंग आइडियाज हैं कि वो आगे जाके क्या दिखाने वाले हैं। और हाँ, इसके साथ Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 के अर्ली रिव्यूज भी आ चुके हैं जो कि मोस्टली भाई पॉजिटिव तो हैं। देन इसके बाद ये कंफर्म हो चुका है कि Guardians of the Galaxy Volume 3 July 6 को डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे पधारने वाली है और जेम्स गन की कृपा से भाई कुछ बोनस कंटेंट भी मिलेगा जो कि आप स्क्रीन पे ऑलरेडी देख रहे हो। फिर इसके बाद भाई ये कंफर्म हो चुका है कि स्पाइडरमैन बियॉन्ड द स्पाइडरवर्स में प्राउलर वाले माइल्स का अर्थ 42 और स्पाइडर पंक के यूनिवर्सेस को और डीपली एक्सप्लोर किया जाएगा, जो कि सही है। फिर इसके बाद भाई हमारे चैड चैड स्टेहेल्स्की ने ये कंफर्म कर दिया है कि जॉन विक 4 का एक डायरेक्टर कट है जो कि वो ऑलमोस्ट फिनिश कर चुके हैं, सो हमें जल्द ही देखने मिल सकता है। फिर इसके बाद भाई हमारे सोल्जर बॉय यानी जेंसन एक्ल्स ने ये कहा है कि वो dcu में बैटमैन को प्ले करने के लिए इंटरेस्टेड हैं। इवन उन्होंने अपने ब्रूस वेन और बैटमैन का वॉइस भी सुना के दिखाया।
I mean, could I do it? Sure. Would I want to do it? Yes.
फिर इसके बाद हमारे सैमुअल एल जैक्सन ने ये कहा है कि निक फ्यूरी के रोल से उनके रिटायर होने के कोई भी प्लान्स नहीं है, वो जब तक ये कर पाएंगे वो ये रोल करेंगे। और सर हम भी आपको देखेंगे, करते रहो। फिर इसके बाद भाई फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू ई स्टार जिन्हें आप साशा बैंक्स के नाम से जानते होंगे शायद, तो वो भाई एल मुएर्तो के कास्ट को ज्वाइन कर चुकी हैं और प्रोबेबली आगे जाके कुछ और भी रेसलर्स ज्वाइन करते दिखाई दे सकते हैं बिकॉज मूवी का मेन कैरेक्टर ही एक प्रो रेसलर है। सो हाँ गाइस, आज के लिए बस इतना ही था और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दो ना, और ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट और सारे के सारे लेटेस्ट अपडेट्स और न्यूज जानने के लिए you know what to do, channel को सब्सक्राइब कर दो और मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में। सो गाइस तब तक बाय और टेक केयर।